तो तिहाई और चौथाई ये क्या होता है, इसे बहुत ही आसानी से आप समझ सकते हैं। जैसे कि आपके मुंह से निकला दो तिहाई, तो पहले निकला दो तो दो लिखिए, तिहाई तो तीन नीचे लिखिए, दो तिहाई हो गया। चार तीन चौथाई तो तीन पहले निकला तो तीन पहले लिखिए, तीन चौथाई चार नीचे लिखिए। दो चौथाई तो दो पहले निकला, दो पहले ऊपर लिखिए, चौथाई मतलब चार, दो चौथाई। तो इस तरह से तिहाई और चौथाई का नंबर लिखा जाता है।